हेलो डियर फ्रेंड्स रोज रोज अगर सब्ज़ी खाकर हो गए हैं बोर तो बनाइए चटपटा मज़ेदार सा आलू कतली की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी 15 से 20 मिनट में बनकर तैयार हो जाएगी। इसे आप पूरी पराठा या दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। एक बार आलू कतली की सब्ज़ी इस तरह से बनाइए, घर में सभी को बहुत पसंद आएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की यम्मी सी recipe फटाफट से स्टार्ट करते हैं। इसके लिए किचन की ओर चलें। आलू कतली की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम आलू ली है। ये कच्चे आलू हैं, इसे छील कर पानी में रखेंगे जिससे कि ये काले न पड़े। आलू को अब हम स्लाइसेस में कट कर लेंगे। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए छोटे आलू का ही इस्तेमाल करेंगे। देखिए मैंने सभी आलू को कट कर ली है। आलू के स्लाइसेस ज़्यादा मोटी या ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए। इसकी थिकनेस इस तरह की होनी चाहिए। आलू को पानी से बाहर निकाल लेंगे और इधर मसाले की तैयारी करेंगे। एक बड़े चम्मच साबुत धनिया लेंगे, एक बड़े चम्मच साबुत जीरा, छह से आठ लहसुन की कलियाँ, दस पंद्रह काली मिर्च, तीन से चार सूखी लाल मिर्च, एक हरी इलायची और छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा। अभी इन साबुत मसालों को थोड़ी थोड़ी पानी डालकर पीस लेंगे। तो लीजिए, मसाले भी तैयार हैं। अब गैस की ओर चलते हैं। एक पैन गर्म करके चार बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। साथ ही एक चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग डालेंगे। और जब जीरा चटक जाए, इसके बाद हम आलू की कतलियाँ डाल देंगे। इसके बाद आलू को हाई फ्लेम पर भून लेंगे। थोड़ी देर आलू को भूनने के बाद हम इसे एक मिनट के लिए ढक देंगे और फ्लेम लो कर देंगे। इससे आलू जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी। इसके बाद हम फिर से फ्लेम हाई करके आलू को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे और इन्हें लगातार चलाते भी रहेंगे। देखिए, मैंने लगभग पाँच से सात मिनट के लिए आलू को फ्राई कर लिया है। आलू की कतलियाँ गोल्डन ब्राउन दिखने लगी है। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। सावधानी से निकालेंगे जिससे कि बची हुई तेल कढ़ाई में ही रह जाएगी। अभी हम इसे अलग रख देंगे और कढ़ाई में थोड़ी सी तेल डाल देंगे। तेल में एक प्याज डाल देंगे बारीक काट कर। दो तीन हरी मिर्च डाल देंगे लंबाई में काट कर। प्याज को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। देखिए प्याज अच्छे से भून गई है। अब हम इसमें एक छोटी सी टमाटर डालेंगे बारीक काट कर। साथ ही नमक ऐड कर देंगे जिससे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी। अभी इन सभी को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे, जिससे कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसमें मसाले डाल देंगे, जिसे हमने पीस कर रखा है। साथ ही डाल देंगे हल्दी पाउडर। कलर के लिए एक चम्मच कश्मीरी मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी पानी भी डालेंगे। अब इन मसालों को लगातार चलाते हुए भून लेंगे। आलू कतली की सब्ज़ी में इस तरह से साबुत मसाले अगर पीस कर डालेंगे तो सब्ज़ी का टेस्ट अलग ही आएगा। देखिए मसालों से तेल रिलीज़ होने लगी है और इससे बढ़िया खुशबू भी आ रही है। मसालों को अच्छे से भूनिएगा तभी इससे अच्छी से खुशबू आएगी। तो देखिए ये मसाले तो अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें कतलियाँ डाल देंगे जिसे हमने फ्राई करके रखा है। अब मसालों के साथ इन आलू की कतलियों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए भून लेंगे।
aalu अभी पूरी तरह से पकी नहीं है और सब्जी को पकाने के लिए पानी का इस्तेमाल नहीं करनी है, इसलिए फ्लेम हम लो कर देंगे और ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे कि aalu की कतलियां अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगी। देखिए, दो से तीन मिनट के लिए ढक्कन लगाकर पकाया है। aalu भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है। एक बार एक कतली को चाकू की मदद से चेक कर लीजिएगा कि पकी है या नहीं। अगर नहीं पकी होगी तो दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढककर और पका लीजिएगा। देखिए, हमारी कतलियां सॉफ्ट हो चुकी हैं। इसका मतलब आलू कतली की सब्जी तैयार है। अभी हम फ्लेम ऑफ करके थोड़ी सी बारीक कटी हरा धनिया डाल देंगे और एक बार फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों, कुछ भी समझ में ना आए तो इस तरह की आलू कतली की सब्जी बनाकर जरूर ट्राई करें। इस तरह की आलू की सब्जी को पूरी पराठा के साथ बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। ये सब्जी बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी। तो आज की recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की इजी और यम्मी recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।